GRAVITATION की पहली क्लास है, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ कि तुम लोग पढ़ के आए होंगे। क्लास व्हाट्सएप पे आंसू ने बोला था पढ़ के आने के लिए, ठीक है। जिसको नहीं पढ़ा उसको भी कोई दिक्कत नहीं है, पर जिसने पढ़ा वो बहुत ही अच्छा है। और आज हम बस थोड़ा सा एक INTRODUCTION देने वाले हैं इस चैप्टर की, और आगे का क्लास आंसू लेने वाले हैं। आज की इंट्रो मैं करवाऊंगी, ठीक है। तो अच्छे से सुन लेना जितना भी किया हुआ है। तो आज हम शुरू करेंगे एक कहानी से, ठीक है। तो ये कहानी किसकी है पता है? अपनी न्यूटन चाचा की, ठीक है। तो एक बार ऐसा हुआ था कि ये जो है अपना न्यूटन चाचा है, ठीक। तो ये न्यू, न्यूटन चाचा एक तो इतना दिमाग चलाते हैं, ठीक है। तो एक दिन थक गई होंगे, जाके ये एप्पल के पेड़ के नीचे बैठ गए पढ़ते पढ़ते। ये देखो यहाँ पे भी पढ़ाई ही मतलब कर रही है, किताब पढ़ के पढ़ के। ये लोग किताब के बिना जी नहीं सकते ना। तो ऐसे पढ़ते पढ़ते उसके ऊपर एक फटाक एक एप्पल गिर गई, ठीक है। अगर न्यूटन चाचा मेरी तरह भुक्कड़ होते तो एप्पल को खा के हमारा सिलेबस नहीं बढ़ाते, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। उस उन्होंने दिमाग लगा के फिर से एक और आविष्कार कर दिया, जिसकी वजह से हमें अपना अब हमारे सिलेबस और बढ़ गए हैं, ठीक है। गलती किसी और ने किया और सज़ा हम भुगत रहे हैं, पर हम क्या करें अभी तो GRAVITATION को बिना पढ़ के हम थोड़े पास भी नहीं हो सकते, ठीक है। तो पढ़ ही लेते हैं, वरना फेल फेल हो जाएंगे। तो घर में डांट सुनने से अच्छा तो पढ़ ही लेते हैं ना। चलो आज GRAVITATION की ये शुरुआत करते हैं अपनी न्यूटन चाचा की छोटी सी ये इमेज के साथ, ठीक है। अब न्यूटन चाचा ने इस हादसे के बाद उनको ये अविश ये डिस्कवर उन्होंने डिस्कवर किया है कि अपना अर्थ जो है, ठीक है, अपना जो धरती है वो हर चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, अपनी तरफ ऐसे अट्रैक्ट करते हैं। और और बात उन्होंने सोचा था कि ये एप्पल जो है वो नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गिरा, ठीक है। तो उससे उन उनके दिमाग ऐसे चलते चलते उनको समझ में आ गया कि हाँ यार, इस धरती में सब कुछ धरती की तरफ ही भर मतलब अट्रैक्ट होते, ठीक है। और उन्होंने और ये सोचा सोचा सोचने के बाद उनको मतलब और और चीज़ें समझ में आ गई, जैसे कि हमारी चंदा मामा है वो धरती के आगे ये घूमते क्यों रहते थे कि हमेशा ऐसे घूम मतलब ये भाग क्यों नहीं जाते हैं, हमेशा अर्थ की आगे पीछे घूमते रहते हैं, कभी इधर कभी उधर, ये छोड़ के कभी नहीं जाते, हम साथ साथ जिएंगे हम साथ साथ मरेंगे, ऐसे वाले, ठीक है।
तो अब हमें, अब हम ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी वाले बच्चे हैं तो अब हमें समझ में आ गई है कि जो मून है वो अर्थ से ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से ये अट्रैक्टेड है, ठीक है। तो अपना ये GRAVITATION क्या है? GRAVITATION एक फोर्स का नाम है, ठीक है, एक फोर्स का नाम है जो दो चीज़ों को जोड़ के रखते हैं। मतलब वो वाला नहीं जो लड़का लड़की वो वाला नहीं, ठीक है। यहाँ पे एक सिर्फ लिविंग वाला नहीं, नन नॉन लिविंग वाले, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स भी आसपास में अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। तो जो तुम्हारे घर के बाहर के पत्थर है या तेरे किचन की जो ड्रॉवर है या फिर तेरे टीवी हो सकता है, तेरा कंप्यूटर, लैपटॉप, कुछ भी है, उन सब के पास एक अट्रैक्शन फोर्स होता है, ठीक है। हर ऑब्जेक्ट के लिए ये ग्रेविटेशनल फोर्स एप्लीकेबल होता है, ठीक है। और और उदाहरण देखेंगे तो यहाँ पे स्टार्स को देखो, मतलब स्टार्स भी ऐसे यूँ ही नहीं रहते, ठीक है। आसपास में आ, मतलब हमारे जो सूरज चाचा है वो भी तो एक ये है ना, एक स्टार है। तो एक स्टार और एक स्टार के बीच में भी ये होता है अट्रैक्शनल फोर्स, जिनकी वजह से एक से एक टकराते भी नहीं और भाग बाहर जाते भी नहीं, ठीक है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि स्टार्स जो है एक उनका फोर्स जो है ना, उनका ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो एक वेव के फॉर्म में आते हैं, ठीक है। और, और एग्जांपल्स देखेंगे तो हमारे जो अर्थ के बाहर सैटेलाइट्स होता है ना, सैटेलाइट्स ये भी अर्थ के आगे पीछे इसलिए घूमता है क्योंकि अर्थ को जो अर्थ की जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना वो सैटेलाइट्स को अपनी तरफ अपनी ओर खींच लेते हैं, ठीक है। इसलिए सैटेलाइट्स यूँ ही भाग के नहीं जाते, ठीक है, अर्थ के आसपास ही रहते हैं हमेशा, ठीक। तो यही था हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स, जो कि एक एक टाइप ऑफ फोर्स है जो दो बॉडीज के बीच में एग्जिस्ट करता है। ये हमेशा अट्रैक्टिव ही होता है, ठीक है। ये कभी नहीं सुना होगा कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है रिपल्सिव होता है, ठीक है। ये कभी रिपेल नहीं करते, ये ये वीक फोर्सेस होते हैं, फिर भी ये आ, सिर्फ अट्रैक्टिव होता है, सिर्फ अट्रैक्शन ही करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो, यहाँ पे एक मास है। मास मतलब कि कुछ भी हो सकता है, इंसान हो सकता है, जानवर हो सकता है, या फिर पत्थर हो सकता है, या पानी भी हो सकता है, कुछ भी, ठीक है। एक मास है, और मतलब एम वन और एक दूसरे मास है एम टू, इन दोनों के बीच में हमेशा अट्रैक्शन फोर्स ही होना होता है। यहाँ पे देखो आ, यहाँ पे हम देख सकते हैं ना, ये अट्रैक्शन फोर्स है, ना कि रिपल्स रिपल्सिव वाला। हमेशा अट्रैक्शन फोर्स ही होता है, ठीक है, ग्रेविटेशनल की। तो आ, जब अब हम देखेंगे कि GRAVITATION तो सुना होगा और ग्रेविटी भी सुना होगा, ठीक है। अब ग्रेविटी सुना होगा तो मैं ग्रेविटी इन दोनों का डिफरेंस बता देती हूँ आज। GRAVITATION मतलब कि एक टाइप ऑफ फोर्स है जो दो बॉडीज़ की बिटवीन एग्जिस्ट करता है, दो बॉडीज़ के बीच में एग्जिस्ट करता है, कैसे भी बॉडी हो, ठीक है। दो स्टार्स हो सकता है या दो मामूली छोटे छोटे पत्थर हो सकता है या फिर दो इंसान आ, या फिर मॉलिक्यूल्स, एटम एटम एटम्स के बीच में भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। पर जब हम ग्रेविटी बोलते हैं ना, ग्रेविटी मतलब कि एक जो ऑब्जेक्ट है, मतलब दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो फोर्स है उनमें से एक बॉडी जो है वो अर्थ होना चाहिए, ठीक है, ये धरती होना चाहिए। और जब धरती ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा किसी चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं ना, उसको हम ग्रेविटी बोलते हैं। मतलब कि GRAVITATION कुछ भी हो सकता है, धरती हो या ना हो, GRAVITATION GRAVITATION पॉसिबल है। पर ग्रेविटी मतलब कि एक धरती होना चाहिए और धरती ही किसी चीज़ को अट्रैक्ट कर रही है अपनी तरफ, उसको हम ग्रेविटी बोलते हैं, ठीक है। यानी तुम अभी चल ही रही हो धरती के ऊपर, पर असली में हम देखेंगे तो धरती जो है वो गोल गोल है ना, तो जो गोल गोल है वो पानी जो है कुछ ये कवरिंग तो है नहीं ना, अर्थ के बाहर जो है वो प्लास्टिक कवरिंग तो है नहीं, तो यहाँ से पानी बाहर क्यों नहीं निकलते, गिरते क्यों नहीं है, ठीक है। अर्थ तो इधर के उधर ऐसे घूमते रहते, इतनी स्पीड से घूमते हैं, तो ऐसा क्यों होता है कि पानी गिरते नहीं है, जो नीचे वाले साइड में होते हैं वो गिरते नहीं है, इसीलिए क्योंकि वो ग्रेविटेशनल फोर्स से अट्रैक्टेड अट्रैक्ट हुआ है, ठीक है। और हमारी जो आ, जब तुम धरती के ऊपर खड़ी होते हो, ठीक है, तो धरती और तेरे बीच में हमेशा ग्रेविटी लग जा ग्रेविटी ही लगते हैं, पर हमें एहसास नहीं होते, हमें फील नहीं होती। ऐसा क्यों? क्योंकि जो धरती का मास है उसका मास इतना ज़्यादा है और हमारा मास जो है वो धरती की कंपैरिजन में इतनी कम होता है कि हमें पता ही नहीं चलता, ठीक है। देखो अब इतना बड़ा सा धरती है और ऊपर से तुम यहाँ से छोटी सी इस इसे भी मतलब हज़ार गुना छोटी होंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे हम हमें फील ही नहीं आएगा कि हमारे बीच की जो अट्रैक्शन होता है। और ये तो अलग बात है, तो इंसान और इंसान के बीच में भी तो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है ना, तो वो दोनों तो छोटे छोटे हैं, तो वो दोनों उन दोनों को ये फील क्यों नहीं आती? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो वीक फोर्स होता है, ठीक है। वीक फोर्स जो है मतलब ज़्यादा हमें फील नहीं आ पाते, पर एग्जिस्ट होता ही होता है, ठीक है। अब हमें GRAVITATION के बारे में समझ में आ गया कि ये एक तरीके एक तरह की फोर्स है जो दो बॉडीज़ के बीच में एग्जिस्ट करता है। और ग्रेविटी को भी समझ में आ गया कि धरती जो है वो आस अपनी ऊपर की जितने भी चीज़ें या फिर मून या फिर सैटेलाइट या फिर आसपास की जितने भी एस्टेरॉइड्स होंगे उन सबको वो अपनी तरफ खींच लेते हैं ना, तो वो सबको हम ग्रेविटी बोलते हैं। अब आज की लास्ट टॉपिक के लिए हम देखेंगे कि यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION। तुम लोग की जो ये नोट्स है ना, मैंने तुम लोग की नोट्स से ही लिया है, फिर भी अब हमें यहाँ की जो GRAVITATION है ये हमने ख़त्म कर लिया और यहाँ की ग्रेविटी भी हमने ख़त्म कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे अब हम देखेंगे यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION, ठीक है। यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION जो है हम यहाँ पे देखो इनवर्स स्क्वायर लॉ भी बोलते हैं, inverse square, inverse square law भी बोलते हैं, ठीक है। और <clears throat> इसको समझने के लिए जब दो चीज़ों, दो चीज़ें आसपास में अट्रैक्ट होते हैं ना, तो इसका जो फोर्स होता है वो directly proportional to M one M, M one into M two होता है और inversely proportional to R square होता है, ठीक है। तो <clears throat> डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है, अगर एक बढ़ती है तो एक भी बढ़ते हैं, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि अगर एक बढ़ गई तो एक घट जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, इसको समझने के लिए पहले ये वाले देखते हैं। यहाँ पे दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो लगभग सेम ही है, ठीक है। यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो लगभग सेम ही है। तो यहाँ पे छोटा वाला मास है और यहाँ पे बड़ा वाला मास है, ठीक है। और यहाँ पे जो छोटे होते हैं ना, इसके बीच में जो, इसके बीच में भी एक फोर्स होंगे, और ये बड़े वाले हैं इसके बीच में भी फोर्स होंगे, ठीक है। एक ग्रेविटेशनल फोर्स तो हर दो बॉडीज के बीच में एग्जिस्ट होता ही है। तो इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच जो ये फोर्सेस है वो कम होंगे और इन, इन दोनों के बीच में जो फोर्स है वो ज़्यादा होंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि, आ, क्योंकि देखो इसका मास बड़ा है ना, मतलब कि ये मान लो कि पचास के जी है, दोनों के दोनों पचास के जी है, तो पचास इंटू पचास कितना हो जाएगा, दो हज़ार पाँच सौ, ठीक है। ठीक, तो यहाँ पे इसको मान लो पाँच के जी है, इसका भी पाँच के जी है, पाँच इंटू पाँच ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये था कि एक में आ, टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड आ गया, एक में ट्वेंटी फाइव आ गया, तो डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो गई ना। तो यहाँ पे हमें समझ में आ जाता है कि जो फोर्स जो है अगर छोटा होता है तो फोर्स भी कम होता है, और अगर मास ज़्यादा होता है तो फोर्स भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने बोला था कि यहाँ पे force is force is directly proportional to M one into M two, ठीक है। अब नीचे वाला, अब हमें नीचे वाला समझना है, ठीक है, उसी के, उसके लिए ये वाला देखते हैं। अगर हम इसको देखेंगे, दोनों देखो साइज तो सेम सेम है, मतलब कि सबकी सब पाँच वाला है, पाँच के जी वाला है, ठीक है। अब ऊपर का आ, मतलब कि आ, इसका भी M one into M one twenty five हो गया है, इसका भी M one into M one M M one into M two twenty five हो गया, ठीक है। तो ये ऊपर का, ये ऊपर वाला सेम हो गया, ठीक है। अब नीचे वाला ही देखना है, नीचे वाला कैसे डिफर करते हैं, ठीक है। अब देखो इसके बीच का डिस्टेंस कम है, इसके बीच का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर इसके बीच का डिस्टेंस कम है तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होने के नाते अगर डिस्टेंस कम है तो फोर्स ज़्यादा होगा ना, और यहाँ पे फोर्स डिस्टेंस ज़्यादा है तो फोर्स कम होगा। समझ में आया? चलो फिर से बताती हूँ कि यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या ये चर्चा चल रही है, ठीक है। तो ऊपर वाला डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की मतलब कि अगर जितना मास ज़्यादा होगा उतना फोर्स ज़्यादा होगा, अगर यहाँ पे डिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा उतना फोर्स कम होगा, अगर डिस्टेंस कम हुआ तो फोर्स ज़्यादा होता है, समझिए, ठीक है। तो यही था। और यहाँ पे तुम लोग के आँसू भैया बॉल को ऊपर फेंक रहे हैं, ठीक है। ये ऊपर को जब हम बॉल को ऊपर फेंकते हैं तो एक मैक्सिमम हाइट तक जाके वहाँ पे रोक देते हैं, ठीक है, रोक के फिर से नीचे आते हैं। ये एक बेस्ट एग्जांपल है ग्रेविटी के लिए, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन है तुम्हारे पीडीएफ में देख लेना, यहाँ पे क्या बोला है कि जो पोल्स है, ठीक है, पोल्स मतलब कि अपना ये नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये तो इक्वेटोरियल रीजन हो गए ना। तो यहाँ पे ग्रेविटी कैसे डिफर करते हैं अगर हम ये देखेंगे तो यहाँ ऊपर में पोल में हमारा वेट ज़्यादा होता है और ग्रेविटी में कम होता है, पोल में ज़्यादा होता है, इक्वेटर में कम होता है, ठीक है। और यही था आज का क्लास, शायद सबको समझ में आ गई। अगर समझ में नहीं आया तो मुझे पर्सनल मैसेज कर देना, मैं फिर से समझा दूँगी, ठीक है।